मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे, अपना बहुत ही ख्याल रख रहे होंगे। हम में से काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम होता है कि जब बेंड होके या झुक के कोई चीज़ उठानी हो तो काफ़ी उनको मसला होता है, या पीठ में दर्द हो जाता है, या तो वो कमर में दर्द हो जाता है, या तो हाथों में तकलीफ़ होती है। तो हम कोशिश करें कि जितनी हम लोग ये बेंड होना या झुकना कोई बड़ी बात नहीं है, जितना हम अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, अच्छी एक्सरसाइज करेंगे, तो ये कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है।
या तो हम लोगों को ज़मीन पे बैठना होता है तो नहीं बैठ सकते, या पीछे से कोई मुड़ के चीज़ उठानी हो या वापस रखनी हो तो उसमें तकलीफ़ होती है, पेन होता है कमर में या बैक में।
या कभी थोड़ी हेवी चीज़ या ज़मीन से उठा उठा के झुक के उठाना तो वो नहीं उठा सकते, या वापस रखना हो ज़मीन पे तो वो नहीं रख सकते। या हाथ लंबा करके ऊपर शेल से कोई चीज़ उठानी हो तो उसमें भी काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होता है, वो ये नहीं कर सकते हैं हाथ लंबा करके कोई चीज़ उठाना। तो आज की जो हमारी ये वीडियो है इसमें आ, करने से आपको लचक आएगी, आप एक्टिव बनोगे, फ्लेक्सिबल बनोगे, इजीली झुकना हो मुड़ना हो तो आपको तकलीफ़ नहीं होगी, ठीक है ना। तो मैं आपसे ये शेयर करती हूँ ये जो एक्सरसाइज, ठीक है, वो बहुत ही अच्छी है आपके लिए। तो सबसे पहले जो है वो दोनों हाथों को पीछे आप देखो एक दूसरे से बंधा हुआ है और आप हाथ को पीछे करेंगे और अपना बैक को सीधे रखिएगा, पीठ को अपनी झुकाना नहीं, और बिल्कुल पीठ सीधी हो, आप नीचे झुकेंगे। ये तकरीबन पाँच से छः दफ़ा आप इसको रिपीट करेंगे, ठीक है, इस एक्सरसाइज को। ये एक्सरसाइज फॉरवर्ड फोल्ड, इसके अंदर जो है वो हम नीचे ज़मीन पे झुकते हैं और ये इसमें आप देखें हमारी पूरी बॉडी का स्ट्रेच हो रही है। हमारा जो स्पाइन है, जो रीढ़ की हड्डी है, उसकी स्ट्रेचिंग हो रही है, हमारी टांगों की स्ट्रेचिंग हो रही है, टांगों के नीचे के हिस्से की, टांगों के ऊपर के हिस्से की, गर्दन की, पूरी बॉडी की हमारी स्ट्रेचिंग हो रही है। अगर शुरू शुरू में आप ज़मीन तक हाथ नहीं लेकर आ सकते हो तो कोई बात नहीं, सिर्फ घुटने तक लेके आएँ, फिर स्लोली स्लोली नीचे तक लेके आएँ, ठीक है। ये फिगर फोर एक्सरसाइज आपके लोअर बॉडी बॉडी के लिए बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है। इसमें आप एक टांग के ऊपर दूसरी टांग रखेंगे और जो नीचे वाली टांग है उसको दो हाथ से खींचेंगे। अभी आपकी मर्ज़ी है कि उस पैर को आप ऊपर रखते हो या के जैसे ये आप देख रहे हो आप नीचे भी कर सकते हो, पैर को, टांग को ऐसा रख सकते हो और ऊपर भी रख सकते हो, ठीक है ना। इससे आपकी बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेचिंग होती है।
सही है। इसको कुछ एक दो मिनट के लिए, एक मिनट के लिए आप होल्ड करेंगे, जितना आप कर सकते हो। आपको यहाँ से बहुत अच्छी स्ट्रेचिंग महसूस होगी। फिर आप दूसरी टांग से करेंगे, ठीक है। दूसरी टांग के ऊपर, जो राइट टांग के ऊपर लेफ़्ट वाली टांग रखेंगे और फिर उसके नीचे दोनों हाथ से जो है वो स्ट्रेच करेंगे। जितनी तरफ, जितना भी अपनी तरफ खींच सकते हो उतना आप खींचेंगे, ताकि आपको फील हो, स्ट्रेचिंग फील हो, ठीक है ना। ये बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेचिंग है। फिर इसको थोड़ी देर होल्ड कर सक करेंगे, जितनी देर भी आप होल्ड कर सकते हो, ठीक है ना। अभी एक डेढ़ मिनट के तक भी, दो मिनट तक भी कर सकते हो तो अच्छी बात है, ये आपके लिए फ़ायदेमंद है, सही है ना। फिर स्लोली स्लोली नीचे करेंगे। ये आर्म सर्कल एक्सरसाइज करने से आपके शोल्डर के लिए बहुत ही बेहतरीन है। लोगों को काफ़ी आपने सुना होगा फ्रोज़न शोल्डर हो जाता है, तो ये क्योंकि वो एक्सरसाइज नहीं करते तो उसके मसल्स जो है वो बहुत जाम हो जाते हैं, सही है ना। तो ये आप एक्सरसाइज क्या करें, ये आपके शोल्डर के लिए बहुत बेहतरीन है और आप जो पीठ का जो अपर वाला हिस्सा है, ऊपर वाला हिस्सा, उसके लिए भी बहुत ही अच्छा है। स्क्वाट, स्क्वाट जो है वो आपकी बॉडी को टिप टॉप शेप देता है, यानी कि बॉडी का जो एक अच्छा ब्यूटीफुल शेप होता है वो उससे कहते हैं कि होता है। स्क्वाट बहुत अच्छा है उसके लिए। इस एक्सरसाइज को कहते हैं होली ग्रेल एक्सरसाइज, यानी कि इससे ये करने से आपकी बॉडी को बेहिसाब बेनिफिट्स मिलते हैं आपकी बॉडी को, और इससे आपका पेट भी अंदर जाता है। ये जो एक्सरसाइज है वो आपके जो जॉइंट्स हैं, जो हमारे जो भी जॉइंट्स हैं, जैसे घुटने हैं, पैर के जॉइंट्स हैं, उसको उसमें जो है वो रेंज ऑफ मोशन बढ़ाता है, यानी कि वो आपको मूवमेंट बढ़ती है, आप मोब, mobility आपकी बढ़ती है, आप चुस्त होते हो, एक्टिव होते हो, जैसे फ़ौरन से बैठा बैठे फ़ौरन से उठ गए, ठीक है ना। तो ये आपकी जो है वो mobility के आपके लिए, मूवमेंट के लिए बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है। ये exercise seated torso stretch, torso का मतलब है हमारा बॉडी, हमारा धड़ जो है, हमारा जिस्म का जो धड़ हो उसको टोर्सो बोलते हैं। तो इससे क्या होता है कि ये एक्सरसाइज करने से हमारी बैक की जो स्पाइन है ना, जो हमारी रीढ़ की हड्डी है, ये उसके लिए बेहतरीन एक्सरसाइज है। उसको कहते हैं कि ये लंबाता है। जैसे हम लोग एज होते हैं, हमारी स्पाइन की जो हाइट है ना वो कम होती जाती है। तो जितना आप एक्सरसाइज करोगे, अच्छी अच्छी एक्सरसाइज करोगे तो उसकी लेंथ जो है वो बढ़ेगी, समझे ना। तो ये उनके लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है और आपके हिप्स के लिए, ठीक है ना, बेहतरीन एक्सरसाइज है।
नेक रोटेशन यानी गर्दन की और हमारे जो सर है उसकी एक्सरसाइज। आपको पता है आजकल कितने लोगों को नेक का प्रॉब्लम है। ये कंप्यूटर पे बैठते हैं या यंग बच्चे या काम करते हैं घंटों, और बड़ी एज के को वालों को तो होती है, उनको तो एज के हिसाब से होती है हंड्रेड परसेंट, लेकिन यंग बच्चों को भी, जो यंगस्टर उनको भी ये चीज़ होने लगी है। तो ये एक्सरसाइज आपकी नेक के लिए एक बेहतरीन एक्सरसाइज है, समझे ना। ये जो एक्सरसाइज है ये आपको आपकी बॉडी को बैलेंस रखने के लिए, यानी कि काफ़ी लोगों को शिकायत होती है कि हम चलते हैं तो ऐसा लग रहा है जैसे हम लोग गिर रहे हैं, बैलेंस नहीं रहता है, तो उसके लिए बेहतरीन एक्सरसाइज है। तो अगर आप ऐसे बगैर पकड़े हुए कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। और अगर आप किसी चीज़ को पकड़ के करना चाहें, कुर्सी को या दीवार को, तो भी आप कर सकते हो। तो फिर स्लोली स्लोली आपका बैलेंस अच्छा होता जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स में, फैमिली में। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि मेरी सब वीडियोस आपको मिलती रहें।